नमस्कार बच्चों, YouTube चैनल शिक्षालय में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है रेणु यादव। इस YouTube चैनल के माध्यम से हम क्लास नाइन से लेकर ट्वेल्थ तक पूरी केमिस्ट्री कवर कर रहे हैं और कुछ और सब्जेक्ट्स की भी बात करेंगे। आज हम पढ़ने वाले हैं Graphite के बारे में। Graphite, आपने ये पिछले लेक्चर्स में समझा था कि कार्बन जब फ्री स्टेट में एग्जिस्ट करता है, यानी सिर्फ कार्बन कार्बन की बॉन्डिंग होती है, तो उसमें हमने पढ़ा था Graphite को ऐसा सेकंड एग्जाम्पल। पहला एग्जाम्पल डायमंड था, दूसरा Graphite था, तीसरा बकमिंस्टर फुलरीन था। Graphite के बारे में विस्तार से जानने से पहले हम ये दोबारा से रिवाइज कर लेते हैं कि कार्बन के पास छः इलेक्ट्रॉन्स हैं, कॉन्फ़िगरेशन है टू एंड फोर, यानी इसके बाहर वाले शेल में चार इलेक्ट्रॉन हैं। बच्चों, कोई भी एलिमेंट चाहता है कि उसका जो वैलेंस शेल है, यानी कि जो सबसे आउटर मोस्ट शेल है, उसका ऑक्टेट कंप्लीट हो जाए, यानी उसमें कम से कम आठ इलेक्ट्रॉन्स तो हो ही, ताकि वो एक स्टेबिलिटी पा सके। ठीक है, ऐसी ही कोशिश ये कार्बन भी करेगा जो Graphite में है, ऐसी ही कोशिश डायमंड ने भी की थी। लेकिन डायमंड और Graphite के स्ट्रक्चर में बहुत बड़ा फ़र्क होता है। आइए पहले समझते हैं। इस पूरे स्ट्रक्चर को समझने से पहले ये समझ लीजिए कि Graphite एक ग्रे, डार्क ग्रे कलर का ओपेक सब्सटेंस होता है जो बहुत सॉफ्ट और स्लिपरी होता है। सॉफ्ट और स्लिपरी क्यों होता है वो भी आपको स्ट्रक्चर से समझ में आ जाएगा। इसकी बाकी की प्रॉपर्टीज़ तो हम बाद में पढ़ेंगे, यूजेस भी बाद में पढ़ेंगे। अब इसको समझने के लिए ना पहले आप बोर्ड पे समझिए, फिर मैं आपको इसका एक प्रैक्टिकल एग्जांपल दिखाऊंगी और फिर आप बोर्ड से रिलेट करेंगे। ठीक है, तो थोड़ा सा सब्र आपको देना होगा। हम यहाँ कार्बन बना लेते हैं, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। आप सिर्फ सुनिए, आप सिर्फ देखिए और सुनिए, कोई जल्दबाजी मत कीजिए, मैं आपको हर चीज़ डिटेल में बताऊंगी। ठीक है, इस कार्बन के पास ऑफ कोर्स चार इलेक्ट्रॉन है बाहर वाले शेल में। ठीक है, सभी के पास चार चार इलेक्ट्रॉन है। इसको थोड़ा मैं इधर शिफ्ट कर देती हूँ। अच्छा, इससे पहले जब हमने डायमंड की बात की थी ना, तो मैंने एक कार्बन के इलेक्ट्रॉन्स को डॉट से और दूसरे के क्रॉस से दिखाया था, और आपसे ये भी कहा था कि कोई ज़रूरी नहीं है कि आप डॉट और क्रॉस से दिखाएं, आप सिर्फ डॉट से भी दिखा सकते हैं। इस कंडीशन में मैं सारे कार्बन के इलेक्ट्रॉन्स को डॉट से ही दिखाऊंगी। एक, दो, तीन, चार, सबके पास चार चार इलेक्ट्रॉन्स हैं बाहर वाले शेल में, हम अभी अभी पढ़कर आए हैं। ठीक, पहले आप इसके स्ट्रक्चर को समझिए और फिर आपको समझ में आएगा कि इसका स्ट्रक्चर ऐसा ही क्यों होता है। राइट, सबकी वही कहानी है जो डायमंड के केस में थी कि भैया चार इलेक्ट्रॉन हैं, ऑक्टेट कंप्लीट करना है, इलेक्ट्रॉन शेयर कर लो। सबकी सेम कहानी थी, सब इसी दुख में थे, सबने साझा होकर ये डिसाइड किया कि ठीक है इलेक्ट्रॉन शेयर कर लेते हैं। जो जिसके साथ जितने इलेक्ट्रॉन्स शेयर कर सकता है आगे पीछे अरेंजमेंट में उतने इलेक्ट्रॉन शेयर करेगा। आपको पता है कि एक कार्बन दूसरे कार्बन से एक इलेक्ट्रॉन अपना शेयर कर सकता है, यानी ये वाला कार्बन, ये कार्बन अपना ये इलेक्ट्रॉन इसके साथ शेयर कर सकता है, और ये कार्बन ये इलेक्ट्रॉन इसके साथ शेयर कर सकता है, राइट। तो मैं यहाँ डायरेक्टली बॉन्ड बना देती हूँ, यानी इस इलेक्ट्रॉन को और इस इलेक्ट्रॉन को शेयर कर लिया गया, राइट। यहाँ पर ये दोनों शेयर हो गए इलेक्ट्रॉन्स, यहाँ मानो ये दोनों इलेक्ट्रॉन शेयर हो गए, यहाँ ये दोनों इलेक्ट्रॉन शेयर हो गए, ये हो गए दोनों इलेक्ट्रॉन शेयर और ये दोनों इलेक्ट्रॉन शेयर हो गए। I hope इतना समझ में आ गया होगा, ठीक है। यानी इस कार्बन के पास, इसकी ही बात कर लेते हैं, सबकी कहानी सेम है, एक को एग्जाम्पल की तरह ले लेते हैं। यानी ये जो कार्बन था इसके पास अपने चार इलेक्ट्रॉन थे, एक दो तीन चार। इसने एक इलेक्ट्रॉन को इसके साथ शेयर किया, एक इलेक्ट्रॉन को इसके साथ शेयर किया, यानी दो इलेक्ट्रॉन इसने शेयर किए। और ऑफ कोर्स क्योंकि इसने अपना एक इलेक्ट्रॉन शेयर किया है तो इसका भी एक इलेक्ट्रॉन शेयर ले कर ले लेगा ना, यानी चार तो इसके अपने पास थे, पांचवा ये जो उसने शेयर किया और छठा ये जो उसने शेयर किया। इतना क्लियर हो गया। कार्बन के पास चार इलेक्ट्रॉन थे, इस कार्बन ने अपना ये इलेक्ट्रॉन बाजू वाले इलेक्ट्रॉन के साथ शेयर किया और इसने भी शेयर किया, ठीक। तो इस हिसाब से ये जो कार्बन है और ये वाला जो कार्बन है इसके साथ यहाँ भी एक कार्बन था, उसके पास एक इलेक्ट्रॉन था, इसने वो भी शेयर किया और उसने वो शेयर किया, ये वाला इलेक्ट्रॉन शेयर हो गया। तो ये वाला जो कार्बन था इसके पास चार अपने इलेक्ट्रॉन थे, एक दो तीन चार, एक इसने इधर से शेयर किया, पाँच हो गए, एक इसने इधर से शेयर किया, छः हो गए ना। सेम कहानी इसकी, सेम कहानी इसकी है, दूसरे दूसरे डायरेक्शन से। इतना क्लियर हो गया। अब ये वाले जो कार्बन है ना, जो रिंग के अंदर आ गए हैं, हर एक कार्बन का अपना एक इलेक्ट्रॉन रिंग के अंदर आ गया। चलो इसको बाहर कर देते हैं, रेड पेन से करती हूँ। ये जो इलेक्ट्रॉन अंदर आ गया है इसको बाहर लिख देते हैं, ये रहा, ठीक है। आपको कन्वीनियंट रहेगा समझने के लिए। वैसे भी हम रिंग के अंदर इलेक्ट्रॉन्स को नहीं छोड़ते हैं, आप आगे भी इसको पढ़ेंगे, ठीक। दोबारा से सुन लीजिए, हर एक कार्बन ने अपने एक इलेक्ट्रॉन को, हाँ, दो दो इलेक्ट्रॉन्स को शेयर किया, एक इलेक्ट्रॉन इसके साथ शेयर किया, एक इलेक्ट्रॉन इसके साथ शेयर किया। इसके पास अपने चार थे, एक इसने शेयर किया पाँच, एक इसने शेयर किया छः हो गए ना, ठीक है, राइट। ये वाले इलेक्ट्रॉन फालतू बचे। अब जैसे ये कार्बन ढूंढ रहे थे एक दूसरे को, यहाँ भी एक शीट बना लेते हैं, कार्बन किसी के साथ ज्वाइन कर लेगा, यहाँ से एक कार्बन आया, one two three four electrons थे। अब ये मुझे बार बार लिखने की ज़रूरत नहीं है, I hope आपको क्लियर है। ये हो गया, ऐसी कंडीशन हो गई। मानो एक शीट तो आपकी ये बन गई हेक्सागन वन ठीक है, ये जो डबल हो रहा है ये डबल बॉन्ड मत समझिएगा, सारे सिंगल बॉन्ड ही हैं, आगे डबल बॉन्ड की भी कहानी आप पढ़ेंगे। तो ये हेक्सागन शीट है। अब इसका जो कार्बन के पास दो इलेक्ट्रॉन बचे थे ना, यहाँ से एक कार्बन आ गया, यहाँ भी एक ऐसी ही शीट बन गई, एक ऐसी ही शीट यहाँ बन गई। पर आप ये देख पा रहे हैं कि इस कार्बन का एक इलेक्ट्रॉन तो अभी भी खाली रह गया है, इस कार्बन का भी एक इलेक्ट्रॉन यहाँ खाली रह गया है जिसको हम बाहर रख लेते हैं। ठीक, मानो कि इधर भी एक शीट बन जाती है, यहाँ भी एक हेक्सागन बन जाता है, तो इसका भी एक इलेक्ट्रॉन जाएगा, एक रह जाएगा। ऐसे ही ऊपर अगर जितनी भी शीटें बनेंगी हर एक कार्बन के पास एक इलेक्ट्रॉन तो रह ही जाएगा हर हालत में। इसका मतलब ये हुआ कि Graphite में कार्बन के पास बाकी कार्बन की तरह चार ही इलेक्ट्रॉन है, लेकिन हर एक कार्बन सिर्फ तीन तरफ से अपने आप को जोड़ पा रहा है, एक दो तीन। ठीक है, चौथा इलेक्ट्रॉन उसका फ्री रह जाता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार बोर्ड में पूछ लिया जाता है Graphite इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट क्यों करता है, तो ये इलेक्ट्रॉन वो कारण है जिसके बारे में हम अभी इस लेक्चर में बात नहीं करेंगे, आगे बात करेंगे। फिलहाल आप ये समझिए कि हर एक कार्बन किसी न किसी के साथ लिंक हो जाता है, और जो लिंक होता है ना, तो जो उसकी संरचना होती है, उसका स्ट्रक्चर जो होता है वो एक हेक्सागन की तरह होता है, यानी कि एक <clears throat> सिक्स कार्बन मिल जाते हैं तो हेक्सागन बन जाता है। मैं आपको एक छोटा सा स्ट्रक्चर दिखा देती हूँ, इस तरीके का बनता है। आपको ये दोनों शीट कंबाइन करके दिखाती हूँ मैं, इस तरीके का। ठीक है, आप इस वाइट धागे पे बिल्कुल ध्यान मत दीजिए, चलिए मैं आपको ऐसे दिखा देती हूँ। तो ये आप देख पा रहे हैं, ठीक है, एक दो तीन चार पाँच छः कार्बन, एक दो तीन चार पाँच छः कार्बन। ठीक है, पर आप ये देख रहे हैं कि ये दोनों शीट्स तो अलग है, क्योंकि अभी जो ये तो दो शीट्स कंबाइन है, ऐसे भी होती हैं, लेकिन नीचे एक और शीट भी होगी जो मैं अभी आपको बना के दिखा देती हूँ। बहुत ध्यान से सुनिए, आपको समझ में आएगा। यहाँ भी एक ऐसी ही शीट बन गई है कार्बन की, जैसी ऊपर बनी थी, लेकिन समझने वाली बात यह है कि क्योंकि इन कार्बन के बीच में इलेक्ट्रॉन शेयर हुए हैं, तो ये हो गया आपका कोवेलेंट बॉन्ड। कभी भी अगर इलेक्ट्रॉन्स शेयर होने के बाद बॉन्ड बनता है तो वो कोवेलेंट बॉन्ड होता है। तो यानी यहाँ पे तो इन सब के बीच में इलेक्ट्रॉन्स ही शेयर हो रहे हैं ना, तो ये हो गए कोवेलेंट बॉन्ड। ये शीट तो बिल्कुल इससे लगी हुई है, तो इसकी हम बात अभी छोड़ देते हैं, आप इसको सिर्फ एक शीट मानिए, एक शीट मानिए, ओके। लेकिन एक शीट यहाँ भी है, नीचे भी एक स्ट्रक्चर ऐसे बन गया था, और इस शीट में और इस शीट में कुछ बॉन्ड्स हैं, ठीक है, इस शीट में और इस शीट में कुछ बॉन्ड्स हैं, और इन बॉन्ड्स को हम कहते हैं वैन डर वॉल फोर्सेस।
वैन डर वॉल फोर्सेस, यानी कि एक हेक्सागन शीट, ये वाली एक हेक्सागन शीट जो ऊपर दिख रही है, ये नीचे वाले हेक्सागन शीट से, नीचे वाले हेक्सागन शीट से इन बॉन्ड्स के ज़रिए जुड़ी रहती है। ये बॉन्ड्स वीक होते हैं, इनको बोलते हैं, बोलते ही वीक वैंडर वॉल फोर्सेस हैं, वीक वैंडर वॉल फोर्सेस कहलाए जाते हैं। दोबारा से सुनिए, ये जो शीट है, ये कार्बन है, ये कार्बन है, ये कार्बन है, इनके बीच में ये जो बॉन्ड है ये कोवलेंट बॉन्ड है, लेकिन एक शीट और दूसरी शीट के बीच में जो ये वाला बॉन्ड है, ये जो आप देख रहे हैं ना सफ़ेद रंग की पट्टी, मैंने आपको दिखाने के लिए बनाया है ये सफ़ेद रंग, ये है आपका वैन डर वॉल फोर्सेस, ठीक है। अब आप देख ही पा रहे हैं कि अगर मान लीजिए मैं थोड़ा सा भी प्रेशर लगाती हूँ, मैं थोड़ा सा भी प्रेशर लगाती हूँ तो ये इसके ऊपर स्लाइड हो जाएगी, ठीक है। अगर मैंने इस ऊपर वाली लेयर पे थोड़ा भी प्रेशर लगाया तो ये स्लाइड हो गई, ठीक है। यानी कि इस वैन डर वॉल फोर्सेस को ओवर रूल कर दिया उस प्रेशर ने जो मैंने इसको दिया, और ये एक शीट के ऊपर दूसरी स्लाइड हो गई, राइट। तो आप इसको देखिए, ठीक, राइट, ओके। ऐसा ही यहाँ होता है, एक शीट जो आपकी हेक्सागन बनी है, दूसरी शीट नीचे है, अगर आपने थोड़ा सा भी टेम्परेचर बढ़ा दिया तो ये शीट इस शीट के ऊपर स्लाइड हो जाती है, और क्योंकि ये स्लाइड हो जाती है, ये वीक वैन डर वॉल फोर्सेस हैं, ये टूट जाती है, इसी की वजह से Graphite जो होता है वो सॉफ्ट और स्लिपरी होता है, वो सॉफ्ट होता है, ठीक है। इलेक्ट्रिसिटी क्यों कंडक्ट करता है उसकी बात हम इस लेक्चर में बिल्कुल नहीं करेंगे, आगे के लेक्चर में करेंगे। अभी सिर्फ ये समझिए कि एक हेक्सागन की शीट में जो कार्बन होते हैं वो एक दूसरे से इलेक्ट्रॉन शेयर करते हैं, इसलिए उनके बीच में होता है कोवेलेंट बॉन्ड। लेकिन एक पूरी शीट और दूसरी शीट जो उससे डिस्टेंस पर है, इसको भूल जाइए, इसको हटा देती हूँ यहाँ से। एक शीट और दूसरी शीट के बीच में जो डिस्टेंस होता है उसको कवर करती है वीक वैन डर वॉल फोर्सेस, और ये फोर्सेस बहुत ही वीक होते हैं, इसका नाम ही वीक वैन डर वॉल फोर्सेस है। थोड़ा सा भी आपने टेम्परेचर लगाया, थोड़ा सा भी आपने स्ट्रेंथ लगाई तो वो स्लिप कर जाता है और उसी की वजह से Graphite हो जाता है slippery and soft. All right, ये उसका डेमोन्स्ट्रेशन देने के लिए मैंने आपको बनाया था, तो I hope आपको समझ में आ गया होगा कि इस तरीके से हेक्सागोनली अरेंज रहते हैं और ये होते हैं आपके वीक वैन डर वॉल फोर्सेस, जिसकी वजह से एक लेयर दूसरी लेयर से जुड़ जाती है, ठीक है। ये टूट गया है तो कोई बात नहीं, जुड़ गया था तभी भी आपको दिखाना था और टूट गया है तब भी आप ही को दिखाना है, राइट। इसलिए आपका Graphite सॉफ्ट एंड स्लिपरी होता है, आ, मैंने आपको बताया ही, थोड़ा सा डार्क ग्रे कलर का होता है और आ, एक शीट दूसरे शीट के ऊपर स्लाइड कर जाती है। ये Graphite का स्ट्रक्चर है, पूछा जाएगा तो हेक्सागन होता है। और ये हमेशा याद रखिए कि क्योंकि इसके तीन ही इलेक्ट्रॉन्स कार्बन के साथ बॉन्डिंग करते हैं, इसलिए ये तीन तरफ से तो कंबाइन होता है, लेकिन इसका एक इलेक्ट्रॉन हमेशा फ्री रहता है, राइट। तो ये Graphite का स्ट्रक्चर था। Graphite के यूजेस और उसकी प्रॉपर्टी हम नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ेंगे। अगली बार मिलने तक अपना ख्याल रखिए, खुश रहिए। जितने भी डाउट्स हैं ज़रूर पूछिए, समझ में ना आया हो तो डेफिनेटली मुझे बताइए। मैं भले ही आपको हज़ार बार समझाऊं, लेकिन आपको केमिस्ट्री का कॉन्सेप्ट समझ में आ जाना चाहिए, ये मेरी कोशिश है। केमिस्ट्री कोई ऐसा सब्जेक्ट नहीं है जिसको आप रट्टाफिकेशन करें, ठीक है। तो अगली बार मिलने तक अपना ख्याल रखिए, खुश रहिए। आपकी जय हो, ऐसा काम ज़रूर आप करेंगे जीवन में, मेरा पूरा भरोसा है। मेरी ढेर सारी शुभकामनाएं। नमस्कार, बाय बाय।